इस वक्त की बड़ी खबर है जो हम आपको बताने के लिए आए हैं। खबर है नियोजित शिक्षक से जुड़ी हुई। जी हाँ, खबर ही ऐसी है जो सुनते ही आप कहीं न कहीं इन खबरों को जानने के लिए, आप अंदर तक जानने के लिए जो है आपकी इच्छाएं जो है वो जगेगी। और बात करेंगे हमारे साथ आशुतोष मिश्रा जी हैं हमारे सहयोगी, क्योंकि लगातार आपको तमाम अपडेट जो है नियोजित शिक्षक से जुड़ी हुई आपको लगातार आशुतोष मिश्रा के माध्यम से आपको मिलते रहा है। तो तमाम अपडेट तो आप जान रहे जानते ही हैं। इस अपडेट के बारे में भी हम बात करेंगे जो क्या खबर निकल के सामने आई है। CM नीतीश कुमार भी इस नियोजित शिक्षक का जो प्रकरण है इसमें उनका भी जो है रुचि से जुड़ी हुई बातें सामने आई है। तो क्या खबर है नियोजित शिक्षकों के लिए, आप बताइए।
बिल्कुल, अभी जो सामने आ रही है बात, सूत्रों के हवाले से ही ये जानकारी सामने आ रही है कि CM नीतीश कुमार ने खुद संज्ञान लिया है और शिक्षा विभाग के अधिकारियों से बात की है, खासतौर पर के के पाठक को बुलाया है, बात की है और उन्होंने जो भी चीज़ें चल रही है, जो भी रिपोर्ट में जो कमेटी जो बनाई गई है उसमें संशोधन की बात कही है।
हम्म, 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 जी, हम्म,
संशोधन ये कि तीन बार परीक्षा देने के जो मौके दिए जा रहे थे उस मौके को बढ़ाया जाए, यानी अब तीन बार नहीं, चार बार नहीं, पांच बार मौके दिए जाएंगे नियोजित।
हम्म, हम्म, पांच बार। तो पांच बार जो मौका दिया जा रहा है तो क्या इसको आप राहत भरी नजर से देखते हैं?
बिल्कुल राहत है, जो तीन बार में ही और पास नहीं होते थे तो अब उनको मौका बढ़ा दिया गया, तो अब ज़्यादा चांसेस रहेंगे, ज़्यादा पढ़ लिख कर परीक्षा देंगे तो फिर ज़्यादा चांसेस बनेगा, यानी ऑप्शन विकल्प बढ़ा दिया गया, पांच मौके दिए जाएंगे।
जी। हम्म, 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 हम्म,
इसके अलावा जो परीक्षा की तारीख है उस पर भी विवाद है और जो फॉर्म भरने की जो डेडलाइन है पंद्रह फरवरी तक, एक फरवरी से पंद्रह फरवरी तक फॉर्म भरने की जो तारीख है, अंतिम तारीख थी पंद्रह फरवरी तक, उसमें भी बदलाव को कहा है कि फौरन इस तारीख को भी एक्सटेंड कीजिए, बदलाव कीजिए, ताकि नियोजित शिक्षक जो आ, किसी न किसी वजह से उहापोह की स्थिति में है, कंफ्यूजन की स्थिति में है, और फॉर्म ज़्यादा से ज़्यादा, चूँकि साढ़े तीन से चार लाख के आसपास नियोजित शिक्षक हैं और अब तक जो हमारी जानकारी है, डॉक्टर संजीव सिंह जो कोसी शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र के विधान पार्षद हैं, jdu कोटे के हैं, उन्होंने जो हमसे बातचीत में कहा कि महज पंद्रह सौ से ज़्यादा फॉर्म नहीं भरे गए हैं, उसी आसपास में अब तक फॉर्म भरे गए हैं, जबकि एक तारीख से फॉर्म भरे जा रहे हैं और कल हमारी बातचीत हुई थी और नियोजित शिक्षक हैं साढ़े तीन लाख से चार लाख।
हम्म, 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 बिल्कुल। हम्म, मतलब कंफ्यूजन वो क्लियर हो पाए और फॉर्म से गिर पाए। हम्म, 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 जी।
कई शिक्षक संगठनों ने जब कमेटी की एक फरवरी को कमेटी बनी थी के के पाठक की अध्यक्षता में, और तीन तारीख को फरवरी तीन फरवरी को कमेटी ने रिपोर्ट जी जो कि सार्वजनिक हुई, वायरल हुआ, हालांकि सरकार ने इस पर फाइनलाइज नहीं किया था, अनुशंसा सरकार को भेजी जानी थी, उसमें ये बातें सामने आई थी कि तीन मौके दिए जाएंगे और जो भी नहीं भुना पाए, पास नहीं हुए, वो उनकी सेवा समाप्त हो जाएगी और इसके अलावा जो परीक्षा में नहीं बैठे उनकी भी नौकरी चली जाएगी।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल।
तो इस पर सबसे ज़्यादा आपत्ति थी।
हम्म,
आपत्ति का बिंदु ये भी है कि जो फॉर्म भरे जा रहे हैं उसके बाद जो परीक्षा ली जाएगी वो ऑनलाइन ली जाएगी, जबकि अब तक शिक्षक जितने भी हैं, नियोजित शिक्षक खासतौर पे, अब तक ऑफलाइन ही परीक्षा देते आ रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। नहीं तो आपसे हम ये जानना चाहेंगे जो क्या पांच मौके की बात तो आपने कह दी, क्या ऑनलाइन परीक्षा इसके बारे में कोई जानकारी है?
हम्म।
क्या जो है मतलब आपको एग्जाम पास करना ही है, अगर आप एग्जाम पास नहीं करते हैं तो आपकी सेवा समाप्त की जाएगी, इसके बारे में कोई जानकारी?
देखिए, अब तक दो बातें सामने आई है, वो भी सूत्रों के हवाले से कि CM नीतीश कुमार चिंतित हैं कि आखिर हम कोशिश कर रहे हैं उनको सरकारी कर्मचारी बनाने का, राज्यकर्मी बनाने का, बार बार अड़चने क्यों आ रही है, अरंगा क्यों लग जा रहा है, इस बात को लेकर वो बहुत ज़्यादा चिंतित है।
जी। जी। जी।
और उन्होंने जब इतना लगातार लार्ज स्केल पर विरोध प्रदर्शन शुरू हुआ, शिक्षक संघ लगातार वार्ता कर रहे हैं, तेरह तारीख को विधानसभा घेराव की बात कर रहे हैं, लगातार जो प्रति जो कमेटी की रिपोर्ट आई थी उसकी प्रतियां जला रहे हैं, चरणबद्ध तरीके से आंदोलन कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं चुनाव का साल भी है, 2024 से लोकसभा चुनाव भी है और 2020 में नियोजित शिक्षकों की नाराजगी से वाकिफ हैं कि किस तरीके से नाराजगी में उन्होंने महागठबंधन को वोट किया था, एनडीए सरकार को नहीं, नीतीश कुमार को नहीं, इन तमाम चीज़ों से वाकिफ हैं।
जी। जी।
तो चुनाव के साल है, ऐसे में नियोजित शिक्षकों को नाराज नहीं करना चाहते हैं और उनकी मंशा भी क्लियर है, वो चाहते हैं कि नियोजित शिक्षक राज्यकर्मी बन, बने, लेकिन जो बीच में जो चीज़ें एग्जीक्यूट कराने की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, शायद वहीं से कहीं ना कहीं कुछ न कुछ हो जा रहा है और उसी चीज़ को दुरुस्त करने के लिए अब वो आगे आए हैं। और जैसे ही संज्ञान में उनके मामला आया है, तुरंत उन्होंने इसको कहा है कि तीन से पाँच मौके बढ़ा दिया जाए, परीक्षा की डेट बदली जाए। अब जो आपने सवाल किया है कि क्या जो ऑफलाइन मांग कर रहे हैं परीक्षा देने की, क्या उस पर कुछ बात हुई है, फिलहाल कोई जानकारी नहीं है इससे संबंधित कि क्या परीक्षा ऑफलाइन ली जाएगी। हालांकि मुझे लगता है कि इसमें भी संशोधन करना होगा, इसमें भी सरकार को सोचना पड़ेगा।
बिल्कुल।
चूंकि नियोजित शिक्षक, मैक्सिमम टीचर नियोजित शिक्षक जो भी हैं वो सत्रह अठारह साल से काम कर रहे हैं, कंप्यूटर तक चलाने नहीं आता, कैसे ऑनलाइन परीक्षा देंगे?
कई ऐसे टीचर हैं जो उन्होंने आपत्ति दर्ज की है।
और अभी तक दक्षता परीक्षा हो चाहे जो भी हो वो भी ऑफलाइन ही हुई है। इनफैक्ट जो बीपीएससी फ़ेज़ वन और फ़ेज़ टू जो शिक्षक बहाली हुई है वो भी ऑफलाइन परीक्षा हुई है, इंटर मैट्रिक की परीक्षा भी ऑफलाइन हो रही है, तो इसमें दिक्कत कहाँ है?
पेपर पे हुआ है।
ये तो एक सिर्फ और सिर्फ सरकार के स्तर की नीति बनानी है और ये करना है, तो उसमें भी मुझे लगता है दिक्कत नहीं होने वाली है, लेकिन फिलहाल उस पर कोई जानकारी नहीं आ रही है। ऐच्छिक स्थानांतरण फॉर्म भरे के जाने के दौरान अब सबसे ज़्यादा आपत्ति में से एक ये भी है कि सबको ऐच्छिक स्थानांतरण चाहिए, यानी जो देहात में भी है तो देहात में ही रहने दें, ऐसा चाहते हैं। जो शहर में है वो शहर में ही रहें, चूंकि इतने सालों से कर रहे हैं, स्टेबल हो गए हैं, परिवार के साथ बस गए हैं। लेकिन यहाँ पर तीन जिलों का ऑप्शन मांगा जा रहा है और उसके बाद उसमें मेधा क्रमांक अंक लाने पर उस तरीके से पोस्टिंग होगी, उस पर भी अभी तक कोई बात सामने नहीं आ रही, अंदर खाने बात हो रही है। चूंकि जो भी संज्ञान में लिया गया, शिक्षा विभाग के अधिकारियों को दिशा निर्देश दिया दिया गया है, शिक्षा विभाग के अधिकारी इस पर काम में भी लग गए हैं और जैसे ही काम फाइनलाइज होगा तुरंत बीएसईबी को ये सारी चीज़ें जाएगी, गाइडलाइन जाएगी कि इस तरीके से परीक्षा लेनी है, तीन बार नहीं पांच बार, तुरंत डेट बढ़ाया जाए आवेदन फॉर्म भरने के, परीक्षा की तारीख में भी बदलाव हो सकता है।
जी।
छब्बीस तारीख से तेरह मार्च तक परीक्षा की तारीख है पहले चरण का जो ये है <clears throat> नियोजित शिक्षकों का। तो ये है, मुझे लगता है कि सरकार सकारात्मक दिशा में जा रही है, मतलब इस पहल को
लेकिन अभी भी कई अपडेट जो है ऐसे आने बाकी हैं।
बिल्कुल पहल अच्छी कही जाएगी और मुझे लगता है कि लगातार वार्ता चल रही है, संवाद चल रहा है, शिक्षक संगठन, डिप्टी CM हो, शिक्षा मंत्री हो या CM नीतीश कुमार से भी मिलने की कोशिश कर रहे हैं, सब जगह अपनी बात रख रहे हैं। और मुझे लगता है कि डिप्टी CM ने भी या शिक्षा मंत्री ने भी या शिक्षक संघ जो के जो नेता हैं या जो शिक्षक प्रतिनिधि हैं, जो विधान पार्षद हैं, उन सब लोगों ने उनसे जाकर के कहा है। और चूंकि बीच में दिल्ली गए थे और सरकार की जो बातें चले, हालांकि अभी भी अस्थिर ही कहा जाएगा, उसमें इंगेज थे, तो अब वो आए हैं, थोड़ा सा स्टेबल हुए हैं। तो फिलहाल फौरी तौर पर ये राहत कह सकते हैं कि फौरी तौर पर इन दोनों मामलों में उन्होंने संज्ञान लिया है। हालांकि और भी कई मामले हैं, इस पर भी कहा जा रहा है कि इस पर भी आप देखिए, सोचिए, समझिए कि क्या हो सकता है। नियोजित शिक्षक ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में सक्षमता परीक्षा दें और राज्यकर्मी बने, इस बात को सुनिश्चित करें। और यही वजह है कि फॉर्म भरे नहीं जाने की सूचना थी, इसलिए के के पाठक ने कमेटी की रिपोर्ट बनाई और कहा कि अगर फॉर्म नहीं भरते हैं, परीक्षा में नहीं बैठते हैं तो सेवा समाप्त हो जाएगी। उनकी मंशा ये थी कि इस वजह से ज़्यादा से ज़्यादा नियोजित शिक्षक फॉर्म भरे, लेकिन ये दांव उल्टा पड़ गया और जो फॉर्म भरने वाले भी थे, थे लोग, वो भी फॉर्म नहीं भरने लगे। आपको याद होगा कि इससे पहले भी जो परीक्षा बीपीएससी के जरिए सरकार ने कहा था कि जो बीपीएससी की परीक्षा पास कर जाएंगे वो लोग राज्यकर्मी बन जाएंगे। कई शिक्षक संगठनों ने इसका बहिष्कार किया था, लेकिन फिर भी काफी संख्या में साठ सत्तर हजार की संख्या में नियोजित शिक्षकों ने फर्स्ट फेज और सेकंड फेज में परीक्षा दी और
हम्म। पर फर्स्ट फेज में अट्ठाईस हज़ार रिजल्ट भी है।
बिल्कुल तीस हजार से ज्यादा लोग पास भी किए उसमें, लेकिन वही फिर उसमें से दस हजार लोगों ने नौकरी ज्वाइन नहीं की। क्यों? वही ऐच्छिक स्थानांतरण की वजह से, चूंकि उनको जहां काम कर रहे थे वहां से अलग भेजा जा रहा था। मतलब कि नियोजित शिक्षक राज्यकर्मी बनने से ज़्यादा इच्छुक ये है, उनमें दिलचस्पी है कि हम जहां काम कर रहे हैं वहीं काम करने दिया जाए। तो इसी दिशा में काम चल रहा है। फिलहाल पहला जो, पहली जो जानकारी सामने आ रही है वो नियोजित शिक्षकों के लिए अच्छी कही जाएगी। आने वाले दिनों में भी हम उम्मीद कर सकते हैं कि बाकी बिंदुओं पर भी कोई आम राय बनेगी। लगातार वार्ता चल रही है और गुड न्यूज आएगा।
बिल्कुल, तो जो तमाम जानकारी थे जो था वो आपको हम बता रहे थे, जो क्या कुछ जो है इसमें बदलाव हुए या फिर क्या कुछ इसमें इम्प्रूवमेंट हुआ वो आपको जानकारी बता रहे थे। ऐसे ही इन तमाम वीडियो को देखने के लिए आप देखते रहें ivtv.